इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ pdf file ka size को कम कैसे करें। मैं आपको जो सेटिंग बताने वाला हूँ, जो तरीका बताने वाला हूँ, ये आप अपने mobile फ़ोन या फिर लैपटॉप कहीं से भी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप भी अपना pdf file ka size को कम करना चाहते हैं, लेकिन अगर आपको पता नहीं है pdf file ka size को कम कैसे किया जाता है, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, हमारे पास दो pdf file है। यहाँ पे हमारे ये वाला जो है pdf file, ये पहला वाला है। यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इसका साइज मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक mb का है। और यहाँ पे मैं आपको दूसरा pdf file open करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये वाला pdf file जो आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो है pdf file ka size है सिर्फ और सिर्फ 141 KB, यानी कि लगभग लगभग 90% मैंने pdf file ka size को कम किया है। मैं आपको दोनों ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोनों सेम pdf file है, कुछ भी अलग नहीं है, दोनों का दोनों सेम pdf file है। यहाँ पे ये रहा हमारा पहला वाला pdf file और यहाँ पे मैं दूसरा वाला pdf file open करता हूँ जिसका साइज़ मैंने कम किया है और इसका भी क्वालिटी आप देख सकते हैं सेम है, काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप भी अपना pdf file ka size को कम करना चाहते हैं लेकिन अगर आपको पता नहीं है तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपने pdf file ka size को कम कर सकते हैं। इसको करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है, या आपके mobile फ़ोन में भी होता है और आपके पीसी लैपटॉप में भी होता है, ठीक है। यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद आपको एक वेबसाइट पे जाना है जिसका नाम है पी डी एफ टू गो। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको लिखना है पी डी एफ स्पेस टू और यहाँ पे आपको लिखना है गो। यहाँ पे लिखने के बाद आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च कर लेते हैं आपके सामने वेबसाइट आ जाएगा ऑनलाइन pdf कन्वर्टर। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप इस वेबसाइट पे आ जाते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारा फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे edit PDF, compress, convert PDF file और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारा ऑप्शन है। तो मुझे अपना pdf file ka size को कम करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो compress pdf file का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिक compress है, इसका मतलब ये है आपका पीडीएफ का क्वालिटी मीडियम रहेगा, लेकिन आपका pdf file का जो है साइज काफ़ी कम हो जाएगा। स्ट्रॉन्ग compress का मतलब ये हुआ कि आपका pdf file का जो है साइज एकदम कम हो जाएगा, क्वालिटी भी आपका कम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करके आप अपना हिसाब से जो है सेट कर सकते हैं। मैं आपको बोलूँगा आपको बेसिक पे रहने देना है और डिफ़ॉल्ट रहने देना है। मैंने आपको जो फाइल दिखाया था मैंने डिफ़ॉल्ट से ही किया था और जो है हमारा pdf file ka size काफ़ी कम हो गया था, तो आपको यहाँ पे बेसिक पे ही रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर के साइड में चूज़ फाइल का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपना कंप्यूटर डेस्कटॉप या फिर mobile फ़ोन से आपको वो वाला फाइल ओपन कर लेना है जिसका साइज़ जो है आप कम करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास दो पीडीएफ है, ये जो है compress हो चुका है ऑलरेडी, ये वाला नहीं हुआ है। मैं आपको ये वाला करके दिखाता हूँ। मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ पर सिंपली ओपन पर हम क्लिक करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा, ये अपलोडिंग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.18 MB का हमारा जो है pdf file है। आपका 10 MB या फिर 15 MB का भी pdf file होगा तो वो भी जो है कम हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो है ये अपलोड कर दिया।
अब जो है सिंपली आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टार्ट नाम का। स्टार्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक कर लेते हैं, थोड़ा सा समय लगा और यहाँ पे आपका pdf file जो है वो कम होकर के देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा pdf file कम हो गया और सिर्फ और सिर्फ 141 केबी का हमारा pdf file है। पहले जो कि एक mb का था, ये 141 केबी हो गया, लगभग 90% हमारा फाइल का साइज वो कम हो गया। अब यहाँ पे जो है आपको डाउनलोड का जो बटन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करते आपका pdf file वो डाउनलोड हो जाएगा आपके जो है कंप्यूटर या फिर mobile फ़ोन में। मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ इकतालीस के बी का हमारा pdf file हो गया। मैंने इसको ओपन किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा क्वालिटी बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है। पहले जो क्वालिटी था वही क्वालिटी हमारा pdf file है।